नमस्कार दोस्तों ओम शेव ओम शेव ओम शेव दोस्तों आज तारीक है 9 जुलाई 2020 शुब दिन है गुरुवार का दिन शुब नक्षत्तर शत्विक्षा शुब तितिय चतुर्थी दोस्तों आज का राशिवर शुरू करने से पहले आज के दिन की जो विशेष्टा है वो यह है कि चतुर्थी तिति और चंदर देव का कुम राशी में होना ये एक लाजबाब योग बनाता है आज अगर आप शत्रों से घिरे हुए हैं या कोट केस से परशान है या बार बार कोट केस होके द्वारा स्टार्ट हो रहे हैं ऐसे सिति में अगर आप आज के दिन अपने में घर की एंटरस के उपर चांदी की तार बान देते हो या लगवा देते हो ऐसा करने से धीरे धीरे आपके सभी कोट केस खतम हो जाएंगे आपको रहत मिलेगी और दुबारा कोट केस नए कोट केस बिलकुल भी नहीं होंगे दोस्तों सबसे पहले मेश राशी मेश राशी वाले दोस्त आज आपका दिन बहुत बढ़िया बीतेगा योजनाई सफल होंगी सोची समझी सभी कोशिशे सफल होंगी काम्याबी मिलेगी प्रन्तु ज़्यादा किसी पर विश्वाश ना करें धन के मामले थोड़े सो समझ करें उधार आज किसी को मत दे नहीं तो पैसा फस जाएगा वरिश राशी वाले दोस्तों आपके लिए दिन बढ़िया है अनुकूल है योजनाओं को सिद्ध होने में आज कोई रोक नहीं सकता आपकी सभी योजने सिद्ध होंगी आज कोई धार्मिक यात्रा भी हो सकती ह है धार्मिक मंदिर में भी आप जा सकते हैं यहां किसी धार्मिक स्थान की आप यात्रा कर सकते हैं आज विद्वानों के पास बड़े बुचुर्गों के पास बैठना आपके लिए लाबदारी होगा आप आज उनके experience से आगे बढ़े और आगे तरक्की को वासिल करें धीरज रखे करोबार की स्थिती समानिया है खान क्वीन के मामले का भी ध्यान रखें परेज रखें कहीं पैर पे चोट लगने का भी भै है थोड़ा सावधानी से अपने दिन की प्यवस्ता करें सोचे समझे आगे बढ़े करकराशी करकराशी वाले दोस्तों आज आपका भागया आपका साथ देगा योजनाई सफल होंगी सोची समझी सभी कोशिशें आज पूरन रूप से पूरन होंगी आज मित्रों के सयोग से कोई बिगडा कार्या सिद्ध होगा सरकारी ओफिसर भी आज आपके बात पर विशेश तवजज़ों देंगे ध्यान देंगे है मंगल गारी है सिंग राशी सिंग राशी वाले दोस्तों आप आज थोड़ा सा रिस्क ना लें जो भी कार्या करें सोच समझ के करें सोच विचार के करें नहीं तो परशानी आपको घेर सकती है योजनाई विफल हो सकती है आपको एलिगेशन का सामना भी करना पर सकता है थोड़ा ध्यान रखें शांत रहें जल्दबाजी से बचें आपके लिए आज का दिन बढ़िया रहें यह हम कामना करते हैं कन्याराशी कन्याराशी वाले दोस्तों अगर आप कोई नई गाड़ी लेने के बारे में भूमी लेने के बारे में या कुछ घर में कंस्ट्रक्शन करने के बारे में सोच रही हैं तो आज आप चुके मत अपनी बात लागू करें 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 आज आपके लिए भूमी वाहन के ऊपर पैसा-खर्चना बहुत बढ़िया है आप जैसा ही पैसा-खर्चेंगे तुरंट कमाई के नए जरिये भी आपके सामने बन जाएंगे आपक भी बढ़ेंगे घर में किसी मेहमान के आगमन की भी आज कुछ संकेत मिल रहे हैं वाइफ के साथ अच्छे रहेंगे मन मुटाब बिल्कुल नहीं होगा घर का वातावर्न भी आज सुख में रहेगा कुछ लाजीज खाने को भी आज आपको मिल सकता है आज आपका दिन लास है बहुत बढ़िया वरिश्ची गराशी वाले मित्रों आपके लिए आज का दिन कुछ नया करने का है कुछ नया करेट कीजिए कुछ नया सोचिए पुरानी बातों को भूल जाएं नया सोचें आगे बढ़ें चंदर देव आपकी राशी से तीसरे घर में चल रहे है तो आपके लिए आज का दिन बहुत बढ़िया जा सकता है अगर आप कुछ नया करते हैं जो भी नया विचार आपके दिमाग में आ रहा है आप उसे अप्लाई कीजिए आप उसे कीजिए आपके सर्वकार्यसित होंगे आपको काम्याबी मिलेगी किसी नए काम को करने में धनुराश्य धनुराश्य वाले दोस्तों आपके लिए आज का दिन थोड़ा सुस्त में रहेगा कि योजनाई तो भोध बनेंगी प्रंतु काम्याबी 50 30 से 50 परसेंट ही मिलेंगी दोड़ूप जदा रह सकती है थकावट का भी आप सामना करना पर सकता है आपको आज का दिन नोर्मल है रिस्क ना ले नहीं तो आपका नुकसान हो सकता है आप घाटे में जा सकते हैं मकराश्य मकराश्य के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया जाएगा वैपार के नए र आपको अपने दिमाग से निकाल दीजिए रिस्क लीजिए आगे बढ़े आज आपके सीनियर्स भी आपके बात को तवज्जों देंगे आपकी बात को मानेंगे आप बिल्कूल टेंशन मतले आगे बढ़े होसले के साथ बढ़े हिम्मत के साथ बढ़े आपके सभी कार्या से दोंगे कुम्बराश्य कुम्बराश्य में चंदरदेव का गोचर है आज का दिन धनागमन का योग है जो भी आपने खर्चा किया है आज उसकी भरपाई हो जाएगी घर का वातावरन ठीक रहेगा मन भी शांत रहेगा वातावरन और बढ़िया करने के लिए घर में थोड़ी सी मश्च कपूर की टिकिया जला देजिए आपके जितने नुकसान आज तक हुए है सब की भरपाई होने शुरू हो जाएगे में राशी में राशी वाले दोस्तों आज आप अपने दिल की बात किसी से शेयर मत कीजिए अगर आप करेंगे तो बनते हुए कारें में रुकावाट आजाएगी हो सकता है कि वो आपका कारें सिद भी ना हो जो भी आप जोजना बना रहे हैं कारोबार के मामले में भूमी वहन के मामले में किसी से शेयर मत कीजिए कारोबार की स्थितिया आपकी समानिया है ध्यान रखें आज आपके अप शत्रूता भाव रख सकते हैं अपने दिल की बात बिलकुल शेयर मत कीजिए दोस्तों ये था आचकार आशीफल इसी के साथ मैं आप से आग्या लेता हूँ नमस्कार दोस्तों ओम शिव ओम शिव ओम शिव